क्या आपके पास एक पपी है, क्या आपके पास एक फीमेल पपी है या एक मेल पपी है, और आप ये कंफ्यूज हो गए हो कि मैं अपने पपी की deworming किस एज में स्टार्ट करूं, कौन सी मेडिसिन से स्टार्ट करूं, क्या उसकी Dose Rate रहने वाली है, हमें उसको कब तक देना है और कब उसको रिपीट करना है, तो सारे के सारे जो डाउट है ना वो क्लियरली आज इस वीडियो में मैं आपको समझा दूंगा। एक भी बिल्कुल भी वेटनरी लाइन का कोई भी ऐसा वर्ड यूज नहीं करूंगा जो कि आपको समझ में ना आए। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में आपकी भाषा में ही आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले तो आप ये जानो कि deworming होती क्या है। Deworming एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसकी हेल्प से आपके डॉग के जो बॉडी के अंदर जो वॉर्म्स जो होते हैं, यानी जो कीड़े जो होते हैं, जिनको हम बोलते हैं टेप वॉर्म, ये वॉर्म्स के टाइप बता रहा हूं मैं, ठीक है। हार्ट वॉर्म होता है, विप वॉर्म होता है, और बेसिकली बहुत सारे वॉर्म भी दूसरे भी पाए जाते हैं, जैसे हार्ट वॉर्म के साथ साथ आप बोल सकते हो राउंड वॉर्म, नेमेटोड्स वगैरह, सिस्टोड्स वगैरह पाए जाते हैं। तो उनको किल करने की प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, deworming. समझ आ गया ना deworming क्या होता है, पेट के कीड़े को मारना। अब मैं बात करता हूं आपके पपीज की। अब बेसिकली अगर आपके पपी की एज थर्टी डेज है तो ही आपको पपी परचेज करना है। Because मेरे प्यारे दोस्तों, मैं तो थर्टी डेज भी नहीं बोलूंगा, मैं तो कहूंगा कि जब आपका डॉग फोर्टी फाइव डेज का हो जाए ना, पैंतालीस डेज का जब उसकी उम्र हो जाए, उसकी आयु हो जाए, जब वो अपनी मदर के पास है, उसके बाद ही आपको वो परचेज करना चाहिए। लेकिन एक क्वेश्चन माइंड में ये आता है कि हमको deworming कब स्टार्ट करनी है। तो deworming आपको स्टार्ट करनी है जब आपके पपी की एज थर्टी डेज हो जाएगी, यानी जब आपके पपी का बर्थ हुआ है उस पीरियड से लेके जब आपके पपी की थर्टी एज हो गई है, यानी तीस दिन का हो गया है, तीस दिन का होते ही आपको तीसवें दिन ही स्टार्ट कर देनी है deworming. अब वो बेस्ट मेडिसिन कौन सी है? देखो मेरे प्यारे दोस्तों, पपीज के अंदर हमको टैबलेट नहीं देनी, हमको ओरल सस्पेंशन देना है। ओरल सस्पेंशन मतलब क्या होता है, ये एक लिक्विड वाली मेडिसिन होती है जिसकी हेल्प से हम deworming कर सकते हैं हमारे डॉग की। तो आज मैं आपको सात ऐसी बेस्ट कंपनियां, सात ऐसे बेस्ट ब्रांड बताने वाला हूं और ये भी बताऊंगा ये आपको अवेलेबल कहां पे होंगे, तो कंप्लीट इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। तो वो प्रोडक्ट कौन सा है? सबसे पहला तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, ये एक ओरल सस्पेंशन है, CaniD Oral Suspension करके आता है, जो कि एक deworming की एक मेडिसिन है आपके पपीज के लिए। ओरल सस्पेंशन है, ड्रॉपर इसमें आपको साथ में देखने को मिलेगा, बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका भी। सेकेंड नंबर पे है Sky Worm के नाम से, आपने ये सुना भी होगा। अब जैसे थर्ड नंबर पे आपको नजर आ रही है वॉर्म ट्रैप के नाम से, इसके आगे पी लिखा हुआ है, इसका भी काफी अच्छा रिजल्ट है, ये भी आपको इजीली नियर बाय में अवेलेबल हो जाएगा। अगर नहीं भी हुआ तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना, मैं आपको बताऊंगा कि कहां पे अवेलेबल हो जाएगा। और आगे है Bandystar Pup Suspension, बहुत अच्छा इसके अंदर साल्ट पाया जाता है, प्राजिक्वांटल पेमोइड साल्ट है, जो कि बहुत अच्छा रिजल्ट प्रूव करता है एज ए deworming पर्पस की मेडिसिन को लेकर, ठीक है। आगे जैसे कि स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा Wormtek के नाम से है, सावावेट है, Kiwof Puppy के नाम से भी मेडिसिन आती है, बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका भी। और हमारी जो सेवंथ नंबर पे है वो है ड्रोंटल प्लस, जिसमें आपको टैबलेट भी देखने को मिलेगी और सिरप भी देखने को मिलेगी, लेकिन पपीज के अंदर आपको सिरप का ही इस्तेमाल करना है।
तो ये जो प्रोडक्ट मैंने बताया ना, ये सातों के सात प्रोडक्ट बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं पपीज की deworming में। तो आपको ये समझ में आ गया deworming क्या होती है, तो deworming करना क्यों जरूरी है ये भी समझ में आ गया होगा, क्योंकि पपीज के अंदर जो वॉर्म्स होते हैं उनको मारना पड़ेगा। अगर हम नहीं मारेंगे तो हमारा डॉग को काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, लूज मोशन हो सकते हैं, वोमिटिंग कर सकता है, और कई बार तो वो जो वॉर्म्स है ब्रेन को इफेक्ट कर देते हैं, सीएनएस डिप्रेशन का काम कर देते हैं वो, ठीक है, यानी सीएनएस को इफेक्ट करेंगे, आपके डॉग को लोकोमोशन में भी प्रॉब्लम हो जाएगी, चलने फिरने में उसका जो बैलेंसिंग ऑर्गन है वो डिस्टर्ब हो जाएगा। तो ये सात मेडिसिन पता चल गई आपको, इनमें से कोई एक परचेज करनी है, ऐसा नहीं है कि आप सारी की सारी मंगवा लोगे। अब मैं बात करता हूं कि हमको ये कब करनी है। जब आपके पपी की एज 30 डेज की हो जाए, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, 30 डेज की पपी की एज होते ही आपको deworming स्टार्ट कर देनी है अपने पपी की। अब आपको इसकी Dose रेट क्या रखनी है बड़े ही ध्यान से बताऊंगा, एमएल में नहीं बताऊंगा बिकॉज कई लोग एमएल में कंफ्यूज हो जाते हैं, बिकॉज वो सिरिंज में अच्छे से भर नहीं पाते एमएल के हिसाब से। तो मैं ड्रॉपर वाइज बताऊंगा क्योंकि इनके साथ ना ड्रॉपर आपको देखने को मिलेगा। जैसा कि मैंने फर्स्ट आपको फोटोग्राफ दिखाई थी ना, वो कैनिड नाम की थी, उसके अंदर अवेलेबल था ड्रॉपर, वैसे ही दूसरी मेडिसिन में भी आपको ड्रॉपर मिलेगा। अगर आपके पपी का बॉडी वेट वन के जी है, देखो मैं मिनिमम लेके चल रहा हूं वन के जी, तो आप सात से दस ड्रॉप अपने पपी को पिला सकते हो। अब क्वेश्चन ये आता है कि कब पिलाना है। आपको पिलाना है खाली पेट, जब आपके पपी ने कुछ खाया पिया नहीं हो, वो फ्रेश हो गया हो मॉर्निंग के टाइम, तब आपको ये पिलाना है। और बेसिकली उसको खिलाना कब है खाना, वो खिलाना है ढाई से तीन घंटे बाद, ताकि ये मेडिसिन अपना अच्छे से काम कर ले। फिर उसके बाद आप अपने पपी को खाना दे सकते हो और आपका पपी बिल्कुल हेल्दी रहेगा। अब डाउट ये आता है कि सर अगर बॉडी वेट बढ़ेगा तो मैं कितनी ड्रॉप्स दूं। अगर आपके डॉग का बॉडी वेट, एक पपी का बॉडी वेट टू के जी हो जाता है तो आप 10 से 20 ड्रॉप कर दीजिए, कोई भी इशू नहीं रहने वाला। जैसे जैसे बॉडी वेट बढ़ता रहेगा वैसे वैसे आप ड्रॉप्स को बढ़ाते रहोगे। तो अब मैं बात करता हूं आपको ये रिपीट कब करनी है भाई। तो इंपॉर्टेंट है ये लाइन बड़े ही ध्यान से सुनना। अगर आपने आज deworming करी तो आज से 12 या 15 दिन बाद इसको रिपीट कर देना है, ठीक है। और ये जो deworming की प्रोसेस तीन महीने तक चलेगी, जो कि एक ओरली चलेगी, एक सिरप की फॉर्म में चलेगी, एक सस्पेंशन की फॉर्म में चलेगी, एक लिक्विड की फॉर्म में चलेगी, ठीक है। और तीन महीने के बाद आपको टैबलेट स्टार्ट कर देनी है। तो टैबलेट्स के ऊपर भी एक इंपॉर्टेंट एक वीडियो लेके आऊंगा जिसमें मैं इंपॉर्टेंट टैबलेट भी बताऊंगा और उनके लिंक भी प्रोवाइड करूंगा कि कहां से आपको परचेज करनी है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा मुझे कब देनी है, कब कब रिपीट करनी है, किस एज तक देनी है, जो कि ओरली मैंने बात की है ना, तीन मंथ तक आपको देनी है, उसके बाद में आपको टैबलेट स्टार्ट कर देनी है। deworming आपको करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब मैं बात करता हूं ये प्रोडक्ट आपको मिलेंगे कहां पर। वैसे तो अगर आपके नियर बाय में कोई वेटनरी शॉप है, जो बेसिकली pet शॉप है, अगर एक वेटनरी क्लिनिक है, अच्छा एक हॉस्पिटल है, वहां पे आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएंगे। अगर ये नहीं मिला तो इनके कोई अल्टरनेटिव मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपके नियर बाय में कोई वेटनरी सुविधा अवेलेबल ही नहीं है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इन सभी प्रोडक्ट्स के लिंक डाल दिए हैं जो कि आपको इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। आप अगर हमारे हिंदुस्तान के किसी भी कोने पे होंगे वहां पे आपको ये मिल जाएगी प्रोडक्ट, ठीक है। आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, मैंने लिंक प्रोवाइड किए हुए हैं, उस पर क्लिक करना है और अपने पपी के लिए ये एक रामबाण एक इलाज आपको मंगवा लेना है। deworming करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थोड़े से पैसे बचाने के चक्कर में deworming में कंजूसी ना कीजिए, अच्छा ब्रांड यूज़ कीजिए, अच्छा साल्ट यूज़ कीजिए, जिससे आपके डॉग को, आपके पपी को अच्छा रिजल्ट मिले। अगर आप कोई सस्ता प्रोडक्ट यूज़ कर लोगे, जब उसका रिजल्ट ही नहीं आएगा फिर उसका क्या फायदा भाई। आपके डॉग की बॉडी की अच्छे से deworming ही नहीं हुई है, फिर जब deworming ही नहीं होगी तो आप ही ये क्वेश्चन उठाओगे, सर मेरा डॉग वॉमिटिंग कर देता है, लूज स्टूल्स होते हैं, खाना पीना नहीं खाता, अगर खाना पीना खाता है तो उसको पचता नहीं है, उसको लगता नहीं है, वो हेल्दी नहीं होता, उसके जो उसकी जो रिब्स हैं वो दिख रही हैं, उसका माउथ है वो एक छोटा सा लग रहा है, बच्चे की तरह बिल्कुल छोटा सा है, और उसकी एज भी बढ़ती जा रही है। तो उसके पीछे रीजन ये हो सकता है कि deworming अच्छे से नहीं हुई है। तो बेटर साल्ट यूज करना है। मैंने जितने भी प्रोडक्ट बताए हैं बहुत अच्छे साल्ट है इनके अंदर, अच्छा रिजल्ट है, तो आज ही मंगवा लो। तो यही एक छोटी सी वीडियो आपके सामने मैंने आज पेश की है। आशा यही करूंगा आपको अच्छी लगी होगी, और एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना, because the pet vision dogs और cats के ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर videos आपके सामने लाता रहता है। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।